नमस्कार दोस्तों, I am sure आप सब लोग amartya sen के बारे में जानते होंगे। He is a nobel laureate और उनको नोबेल प्राइज मिल चुका है इकोनॉमिक्स में। लेकिन रिसेंटली उनके लैंड को लेकर कुछ controversy हो गई है। जो जिस प्लॉट पे वो रहते हैं, उनका घर है जहां पर, उसको लेकर controversy हो गई है। इसके बारे में मैं आपसे डिटेल में बताऊंगा क्या हुआ है, लेकिन उसके पहले यहां पर मैं आपको एग्जैक्ट लोकेशन बता देता हूं कि उनका घर कहां पर स्थित है। तो वो रहते हैं दोस्तों shantiniketan में। shantiniketan बेसिकली आपको वेस्ट बंगाल में मिलेगा। ध्यान रखिएगा ये कोलकाता के अंदर नहीं है। कोलकाता जैसा कि आप देख सकते हो यहां पर है और इससे करीब 200 किलोमीटर दूर यहां पर एक छोटा सा कस्बा है, टाउन है, जिसको कहा जाता है बोलपुर। आप यहां पर देख पाओगे, ये मैं सैटेलाइट पिक्चर कर देता हूं, ये है आपका बोलपुर और उसके पास में ही ये छोटा सा जगह है जिसको कहते हैं santiniketan. तो santiniketan बेसिकली क्या है कि जब रविंद्रनाथ टैगोर थे उन्होंने ये santiniketan में Visva Bharati University का एस्टैब्लिशमेंट किया था। आप देख सकते हो ये है आपका Visva Bharati University और यहां पर आपको प्लेग्राउंड मिल जाएगा, अलग-अलग इसके जो कैंपसेस हैं यहां पर आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन यहीं पर आप देख सकते हो कई सारे घर बनाए गए हैं, रेसिडेंशियल प्लॉट्स भी आपको देखने को मिलेगा। तो जब ये आपका Visva Bharati University बनाया गया था, टैगोर के द्वारा एस्टैब्लिश किया गया था, तो कई सारे जो एमिनेंट पर्सन्स हैं उनको यहां पर प्लॉट दिया गया था। तो उसमें से जो amartya sen के नाना हैं, जिनको मैटरनल ग्रैंडफादर कहते हैं हम, उनको भी यहां पर लैंड दिया गया था, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो यहीं पर वो अभी रहते हैं, इसी में से कोई घर है जहां पर वो रहते हैं और इसी पर्टिकुलर लैंड को लेकर controversy हो गई है। यहां पर आप दोस्तों न्यूज में भी देख सकते हो, Amartya Sen on Visva Bharati's illegal occupants of campus plot list. यहां पर आप एक और देख पाओगे, वी शैल ओवरकम। जो ममता बनर्जी हैं उन्होंने यहां पर चिट्ठी लिखी है amartya sen को ओवर दी लैंड controversy और उनको सपोर्ट किया है एक तरह से। तो ये पूरा मामला है क्या, कहां से स्टार्ट होता है, amartya sen के पास घर कैसे आया, हर एक चीज के बारे में मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं by searching Ankit Agarwal official. और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ ऐप के लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो यहां पर क्या हुआ है बेसिकली, अभी जो रिसेंट इवेंट हुआ है उसमें जो चीफ मिनिस्टर हैं वेस्ट बंगाल की ममता बनर्जी जी, उन्होंने यहां पर फ्राइडे को एक चिट्ठी लिखी है nobel laureate amartya sen को और उनको सपोर्ट किया है कि जिस तरह से उनका नाम लाया गया है Visva Bharati University के इलीगल लिस्ट के अंदर। बेसिकली क्या हुआ है कि जो Visva Bharati University है, मैंने अभी आपको मैप में दिखाया, उन्होंने एक लिस्ट जारी की है और ये कहा है कि उनके कैंपस में कुछ ऐसे प्लॉट होल्डर्स हैं जो कि इलीगल तरीके से प्लॉट को ऑक्यूपाई किए हुए हैं। तो उसके अंदर amartya sen का भी नाम है। तो जैसे ही ये चीज पता चला तो जो ममता बनर्जी हैं उन्होंने यहां पर चिट्ठी लिखा और उनको सपोर्ट किया कि यहां पर जो नाम आया है amartya sen का वो काफी सरप्राइजिंग है, बेसलेस एलिगेशन लगाया जा रहा है amartya sen के ऊपर। अब ध्यान रखिएगा, हम ये बात कर रहे हैं Visva Bharati University की और ये आता है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट में। एंड I am sure आप अभी चीजों को लिंक कर पा रहे होंगे क्योंकि यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट और वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट में ऑलरेडी आपने देखा होगा काफी ज्यादा यहां पर फाइट देखने को मिल रही है। और इसके साथ साथ चिट्ठी में आप देख सकते हो उन्होंने लिखा है कि this pains मी, जिस तरह से उनका नाम लाया गया है इलीगल ऑक्यूपेंट के लिस्ट में, this pains me and I want to express my solidarity with you. और यहां पर उनका बेसिकली कहना है कि जिस तरह से मेजोरिटेरियन का इस समय देश में राज है उसको लेकर वो चिंतित हैं, वो इस पर्टिकुलर चिट्ठी में उन्होंने लिखा है। और एक तरह से यहां पर सजेस्ट किया है amartya sen को कि count me as your sister, मतलब कि आप मुझे सिस्टर की तरह ट्रीट करिए, फ्रेंड की तरह लीजिए और यहां पर मैं आपके साथ हूं। जिस तरह का इनटॉलरेंस और टोटलिटेरियनिज्म का माहौल है उसके खिलाफ हम यहां पर लड़ेंगे and we shall overcome this. तो ये सारी चीजें यहां पर जो ममता बनर्जी जी हैं उन्होंने amartya sen को चिट्ठी में लिखा है। अब हम आते हैं दोस्तों कि ये controversy स्टार्ट कैसे होती है। देखिए ये आपको याद रखना है ninth of December. Ninth of December को क्या होता है कि जो Visva Bharati University है उनके फैकल्टी मेंबर्स का यहां पर वर्चुअल मीटिंग कंडक्ट हो रहा था नाइन्थ ऑफ दिसंबर की शाम को। तो करीब 350 फैकल्टी मेंबर्स यहां पर इस वर्चुअल मीटिंग में शामिल थे और वहां के जो वाइस चांसलर हैं जिनका नाम है विद्युत चक्रवर्ती, उन्होंने अपने स्पीच में देखिए क्या बोला। उन्होंने यहां पर क्लेम किया, जो वाइस चांसलर हैं विद्युत चक्रवर्ती, उन्होंने अपने स्पीच में यहां पर क्लेम किया कि जो भारत रत्न amartya sen हैं उन्होंने उनको कॉल किया था, मतलब कि amartya sen ने विद्युत चक्रवर्ती को कॉल किया और यह कहा कि आप जो हॉकर्स हटाने की कोशिश कर रहे हैं हमारे घर के बाहर से, उसको आप मत हटाइए। बेसिकली आप समझो, आपने देखा होगा घर के आसपास भी कई सारे जो हॉकर्स होते हैं, सब्जी बेचने वाले, रेड़ी पटरी वाले, जो जो छोटे यहाँ पर जो लोग होते हैं जो सामान वगैरह बेचते हैं, आपने देखा होगा रोड के किनारे। तो यहाँ पर amartya sen ने बेसिकली कॉल किया विद्युत चक्रवर्ती को और ये कहा कि जो हॉकर्स हैं उनको यहां से मत हटाइए, हमारे घरों के बाहर जो हैं उनको आप वहां से मत हटाइए। तो ध्यान रखिएगा ये बेसिकली विद्युत चक्रवर्ती जी के द्वारा बोला जा रहा है, यहां पर कोई प्रमाण नहीं है कि एग्जैक्टली क्या हुआ था, लेकिन विद्युत चक्रवर्ती ने यहां पर इसके बारे में बोला है। उसके बाद फर्दर देखिए क्या होता है, जो वाइस चांसलर हैं विद्युत चक्रवर्ती, उन्होंने फर्दर अपने स्पीच में यह सजेस्ट किया कि प्रोफेसर सेन को, प्रोफेसर जो amartya sen हैं, उनको मैंने रिप्लाई में यह जवाब दिया कि अगर आप चाहते हो कि हॉकर्स ना हटाया जाए तो आप अपनी प्रॉपर्टी के अंदर उनको जगह दे दो। देखिए अब मामला समझिए, सपोज मैं कहता हूं कि यह आपका विश्व, Visva Bharati University है और सपोज यहां पर कहता हूं ये amartya sen का घर है यहां पर इसके अंदर जो कि उनका प्लॉट है, तो यहां पर हो सकता है सपोज कोई हॉकर्स होंगे, बाई चांस मैं कहता हूं जो जिस तरह का कन्वर्सेशन हमें देखने को मिल रहा है, तो यहां पर जो वाइस चांसलर हैं उनका यह क्लेम आया है कि amartya sen ने उनको कॉल किया, वाइस चांसलर सपोज यहां पर हैं, उन्होंने उनको कॉल किया और यह कहा कि जो हॉकर्स को यहां से हटाया जा रहा है उनके घर के बाहर से, उनको वहां से ना हटाया जाए।
क्योंकि उनकी जो डॉटर है वो यहाँ पर अक्सर आती हैं इस घर के अंदर, घर में आती हैं और आप आसपास से जब सब्जी लेना होता है तो उन्हीं से वो खरीद लेती हैं। अगर इनको हटा दिया जाएगा तो हो सकता है उनसे जो सब्जी हो गया, सामान हो गया, वो उनसे यहाँ पर नहीं खरीद पाएंगे, दूर कहीं जाना पड़ेगा। तो ऐसा वाइस चांसलर कह रहे हैं कि उनके पास कॉल आया था amartya sen का। तो यहां पर जो वाइस चांसलर हैं उन्होंने रिप्लाई में यह कहा कि अगर आप चाहते हो कि इनको ना हटाया जाए तो आप अपने प्रॉपर्टी के अंदर उनको जगह दे दो। तो जैसे ही वाइस चांसलर ने ऐसा बोला तो उसी समय जो amartya sen है उन्होंने फोन को रख दिया, हैंग अप कर दिया। ऐसा यहां पर ध्यान रखिएगा, मैं नहीं बोल रहा हूं, ऐसा यहां पर जो विद्युत चक्रवर्ती हैं वाइस चांसलर, उन्होंने इसके बारे में जिक्र किया नाइन्थ ऑफ दिसंबर को। अब देखिए क्या होता है कि उसके अंदर मैंने आपको बताया 350 जो फैकल्टी के मेंबर्स हैं वो प्रेजेंट थे वर्चुअल मीटिंग के अंदर, और उसके जो प्रेसिडेंट हैं, ये जो Visva Bharati University faculty association के जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है सुदीप्त भट्टाचार्य। अब उन्होंने क्या किया, जब ये चीज सुना यहां पर वाइस चांसलर से कि वाइस चांसलर ऐसा कह रहे हैं मीटिंग के अंदर, तो यहां पर उन्होंने एक मेल भेज दिया amartya sen को कंफर्म करने के लिए कि क्या एक्चुअल में amartya sen ने यहां पर कॉल किया था वाइस चांसलर को और ये सारी चीजें कही थी, हॉकर्स को ना हटाया जाए, ये जितने भी चीजें हुई हैं। तो यहां पर उन्होंने मेल कर दिया और पूछा कि क्या ये बात सही है, क्या आपने वाइस चांसलर को कॉल किया था। तो सरप्राइजिंगली यहां पर उत्तर आता है amartya sen का और वो कहते हैं कि मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता, मैंने यहां पर कोई कॉल नहीं किया था वाइस चांसलर को और ये सारी जो चीजें हैं वो बेबुनियाद हैं। एंड इवन मैंने यहां पर कहीं पर भी भारत रत्न का भी जिक्र नहीं, मतलब मैंने कॉल ही नहीं किया तो भारत रत्न के बारे में जिक्र भी नहीं आता है और मैं कहीं पर भी इसका इस्तेमाल भी नहीं करता हूं जब भी मैं कहीं जाता हूं। और इवन यहां पर डॉटर की जहां तक सब्जी लेने की बात है, ये सारी चीजों की कन्वर्जेशन कहीं पर भी नहीं हुई है, उन्होंने पूरी तरह से इसके बारे में डिनाई कर दिया। तो देखिए एक तो आपका ये controversy हो गया, इसको आप ध्यान में रखिएगा, मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में आगे। अब थोड़ा सा पहले समझ लेते हैं कि amartya जो सेन है उनका जो घर है santiniketan के अंदर, उसका इनसे क्या लिंक है। तो बेसिकली क्या होता है कि जो नाना मैंने आपको बताया amartya sen के जो मैटरनल ग्रैंडफादर हैं उनका नाम है क्षिति मोहन सेन। क्षिति मोहन सेन को क्या होता है कि जब रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं उन्होंने इनवाइट किया था क्षितिज मोहन सेन को 1908 में, तो दोनों ने मिलकर बेसिकली यहां पर बताया जाता है कि जो Visva Bharati University है उसको बिल्ड किया था और 1921 में फाइनली इसको स्टैब्लिश कर दिया गया था। और इवन ये भी बताया जाता है कि जो सेन है amartya sen, उनको जो नाम दिया गया amartya, वो भी रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा यहां पर दिया गया था 1933 में जब amartya sen बॉर्न हुए थे। तो देखिए यहां पर जब यूनिवर्सिटी बनाया जाता है santiniketan के अंदर, मैं भी, मैंने आपको ऑलरेडी मैप में सब दिखा दिया था, तो उस समय क्या होता है कि जो कुछ एमिनेंट पर्सन्स होते हैं उनको 99 साल के लिए लीज पर दे दिया जाता है जो कुछ लैंड है आसपास, जो यूनिवर्सिटी के आसपास कैंपस में जो लैंड है बेसिकली जमीन है, प्लॉट्स यहां पर दे दिए जाते हैं कई सारे लोगों को। उसमें से उनके जो नाना थे उनको भी प्लॉट मिला था और वहां पर Amartya Sen के जो फादर हैं, पिताजी हैं, उन्होंने एक घर बनाया था और इस घर का नाम है प्रतीची, ठीक है, प्रतीची ये घर का नाम है बेसिकली, ध्यान रखिएगा। तो क्या होता है कि ये घर बना दिया जाता है और वहीं पर अभी के प्रेजेंट में मैंने आपको बताया Amartya Sen रह रहे हैं। अब देखिए क्या हुआ था 1951 में देश आजाद होने के बाद क्या होता है, ये जो Visva Bharati University है उसको पार्लियामेंट में एक एक्ट के थ्रू एक लॉ लाकर यहां पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी बना दिया गया था, डिक्लेयर कर दिया गया था और इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस का दर्जा दे दिया गया था। तो चलिए इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, यहां पर ये सारी चीजें दे दी गई और यहां पर जिनको प्लॉट मिला हुआ था वो आराम से यहां पर रह रहे थे। लेकिन अब यहां पर इलीगल लैंड की controversy की कहां से चर्चा आ जाती है, तो यहां पर मैंने अभी आपको जस्ट ये सारी स्टोरीज बताई कि ऐसा ऐसा वाइस चांसलर और इन सारी चीजों के बीच हुआ था। अब क्या होता है कि थर्सडे को जस्ट दो तीन दिन पहले थर्सडे को जो Visva Bharati University की अथॉरिटीज हैं उन्होंने वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट को एक पत्र लिखा। उस पत्र में यह बोला कि Visva Bharati University के कैंपस के अंदर कई सारे ऐसे प्लॉट हैं जिसको गलत तरीके से ऑक्यूपाई किया हुआ है, अनऑथराइज तरीके से कुछ लोगों ने ऑक्यूपाई किया गया है। इसके लिए उन्होंने एक लिस्ट जारी की। अब इस लिस्ट के अंदर यहां पर Amartya Sen का भी नाम था। I hope कि अब आपको चीजें लिंक हो गई होंगी कि यहां पर इस लिस्ट के अंदर यहां पर Amartya Sen का भी नाम था। बेसिकली यूनिवर्सिटी ने यह एलिगेशन लगाया Amartya Sen के ऊपर कि आपको जो लीज पर दिया गया था, आपके नाना जी को उस समय करीब अस्सी नब्बे साल पहले जो लैंड दिया गया था वो 125 डेसिमल का लैंड दिया गया था। आप देखिएगा बंगाल में खासकर और बांग्लादेश के अंदर जो टर्म यूज किया जाता है वो होता है डेसिमल। तो डेसिमल बेसिकली आप देख सकते हो इसको, it is equal to 436 square feet, one decimal equals to या तो आप 40 स्क्वायर मीटर आप कह सकते हैं, या तो इनफैक्ट आप इसको वन बाई हंड्रेड एकड़ भी लैंड कह सकते हैं। तो ये बेसिकली यहां पर यूनिवर्सिटी ने आरोप लगाया कि आपको दिया गया था 125 डेसिमल ऑफ लैंड, लेकिन आपने एक्स्ट्रा 13 डेसिमल लैंड जो है इलीगल तरीके से ऑक्यूपाई किया हुआ है। मतलब आपके पास लैंड इस समय कितना है 138 डेसिमल, लेकिन आपको दिया कितना गया था लीगल तरीके से 125 डेसिमल। तो ये आरोप यहां पर लगाया गया है और इसी को लेकर लैंड की controversy सामने आ गई है। इसके रूप में क्या Amartya Sen ने कुछ रिस्पॉन्स किया है, तो देखिए यहां पर द टेलीग्राफ में उनके द्वारा कुछ इंटरव्यू आया था, ऐसा बताया गया है, और उन्होंने टेलीग्राफ में यहां पर बोला है कि there is a big gap exist between Santiniketan का जो कल्चर है, मैं इतने सालों से यहां पर रह रहा हूं, और जो कल्चर है यहां का और जो प्रेजेंट में वाइस चांसलर हैं, दोनों के बीच में काफी ज्यादा गैप देखने को मिलता है। यहां पर मुझे पता चला है बाहर के सोर्सेज से कि यहां पर कई लोगों को हटाने की बात कही जा रही है, इलीगल ऑक्यूपेंट्स की बात कही जा रही है, लेकिन वाइस चांसलर्स ने या फिर Visva Bharati University ने मुझे अभी तक इसके बारे में कुछ भी नहीं बताया है। जहां तक प्लॉट की बात है जिस पर मैं इस समय रह रहा हूं, वो बेसिकली अभी एक्सपायर होने में काफी साल बाकी है। उनका यह कहना था कि निन्यानवे साल के लिए दिया गया था और अभी आसपास ये अभी एक्सपायर नहीं होगा। जहां तक एक्स्ट्रा लैंड की बात है, ये जो 13 डेसिमल की बात कही जा रही है वो बेसिकली मेरे फादर ने इसको खरीदा था आगे चलकर, तो ये भी गलत चीज है, ऐसा आरोप जो लगाया जा रहा है। तो आई होप दोस्तों यहां पर सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। और यहां पर क्या होता है कि ये सारी चीजें जब सामने आती हैं, जब इलीगल लिस्ट के अंदर यहां पर amartya sen का नाम आता है, तो इसी को देखकर जो वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी जी, उन्होंने यहां पर पत, पत्र लिख दिया amartya sen के सपोर्ट में, और इसीलिए ये पूरा controversy इस समय न्यूज में चल रहा है। आई होप दोस्तों अब आपको क्रिस्टल क्लियर सब कुछ समझ में आ गया होगा कि पूरा मामला है क्या, क्या हुआ था, क्या लिंक है amartya sen का santiniketan से। आई होप कि इसमें आपको जानने को मिला होगा। जाने से पहले क्योंकि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर रविन्द्रनाथ टैगोर की, तो क्यों ना यहाँ पर एक तीन स्टेटमेंट उन, उनके रिगार्डिंग यहाँ पर कर लिया जाए। तीन स्टेटमेंट है, बताइए कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.